Internal audits, statutory audits, financial risk management, corporate matters और डायरेक्ट टैक्सेशन आदि में एक्सपर्टीज रखने वाले सीए सत्यम गुप्ता जी के पास ऑडिटिंग, अकाउंटिंग, टैक्सेशन, जीएसटी और कॉन्करेंट बैंक ऑडिट्स आदि में वृहद अनुभव प्राप्त है। The Institute of Chartered Accountants of India द्वारा certificate course on corporate social responsibility और certificate course on concurrent audit of banks कर चुके CA Satyam Gupta ji the Institute of Chartered Accountants of India के एसोसिएट मेंबर भी हैं। वर्तमान में M S Gupta Satyam and Associates में practising chartered accountant CA Satyam Gupta ji का Business Pathshala में एक्सपर्ट के तौर पर हम स्वागत करते हैं।
नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है सीए सत्यम गुप्ता और आज मैं आप सभी का स्वागत करता हूं हमारे इस सेशन में, जहां मैं आपको बताऊंगा TDS के बारे में। दोस्तों, आप सभी ने देखा होगा कि अगर आप कहीं जॉब करते हैं तो जो आपको सैलरी वहां से मिलती है ना, उस पर ना कुछ पैसा काट लिया जाता है और इन हैंड सैलरी और जो एक्चुअल सैलरी होती है वहां पे कुछ डिफरेंस आता है। कुछ डिडक्शंस किए जाते हैं जिनको हम कटौतियां भी कहते हैं। तो वो जो डिडक्शंस होते हैं उन्हीं डिडक्शंस में से एक पार्ट हमारा होता है TDS का, जिसको हम लोग बोलते हैं Tax Deducted at Source. तो दोस्तों, ये TDS क्या होता है? TDS में सपोज अगर किसी को कोई इनकम दी जा रही है तो एक तो तरीका ये होता है कि वो पर्सन कभी जाके अपना Return भरेगा, उस Return के बेसिस पे जो भी टैक्स की लायबिलिटी निकल के आ रही होगी उस लायबिलिटी के अकॉर्डिंग अपना पेमेंट करेगा। बट सरकार ने क्या किया, सरकार ने इस पेमेंट को जल्दी रिकवर करने के लिए एक प्रोविजन बनाया जिसको हम लोग बोलते हैं TDS. यहाँ पे जब पैसा आपको दिया जाता है उसी समय उसमें एक रिस्पेक्टिव एक डिसाइडेड रेट होता है, प्री डिसाइडेड, उसके हिसाब से टैक्स काट लिया जाता है। उसके बाद जब भी आपकी टैक्स लायबिलिटी बने या ना बने, आप अपना Return फाइल करेंगे, जो भी लायबिलिटी बन रही होगी वो उस TDS में से एडजस्ट कर ली जाएगी। अगर आपको कुछ रिफंड मिल रहा होगा तो वो रिफंड आपको इशू कर दिया जाएगा। अगर आपको कुछ एक्सेस पेमेंट करना है तो वो एक्सेस पेमेंट आप चालान के माध्यम से कर सकते हैं। तो ये मैंने आपको बताया कुछ छोटा सा इंट्रोडक्शन जो कि TDS का होता है। चलिए आज का ये सेशन स्टार्ट करते हैं। देखिए, सबसे पहले मैंने जो आपको इंट्रोडक्शन में बात बताई वही बात यहाँ पे भी लिखी हुई है। TDS is the income tax reduced from the money paid at the time of making specified payments. जैसे मैंने आपको बताया, ये बिल्कुल भी जरूरी नहीं है कि जो TDS का पेमेंट है वो आपको अपने पास से करना हो। यहाँ पे क्या होता है, सपोज अगर आपको किसी को दस हजार रुपए कोई आपको दे रहा है तो उसी दस हजार रुपए में से वो हजार रुपए काट के आपका टैक्स जमा कर देगा और नौ हजार रुपए जो है वो आपके बैंक अकाउंट में क्रेडिट कर दिए जाएंगे। तो यहाँ पे देखिए वही चीज बताई गई है कि जो टैक्स का पेमेंट होता है ये उसी समय काट लिया जाता है जब पेमेंट आपको किया जा रहा होता है, such as rent, commission, professional fees, salary, interest, etc. By the persons making such payment, usually the person receiving income is liable to pay इनकम टैक्स। ये देखिए यहाँ पे दो बातें लिखी हुई हैं। पहली बात तो ये है कि पर्सन वो कौन सा होता है जो लायबल होता है, तो लायबल वो पर्सन होता है जिसकी वो इनकम होती है। सपोज अगर आपकी सैलरी आपको मिल रही है तो यहाँ पे इनकम टैक्स की लायबिलिटी आपकी है, आपको अपनी इनकम पे टैक्स देना है। बट उस टैक्स को काटने की लायबिलिटी किसकी है? टैक्स को काटने की लायबिलिटी आपके एम्प्लॉयर की है जो पैसा आपको दे रहा है। यहाँ थोड़ा सा डिफरेंस होता है जो हम लोग अपनी इनकम पे खुद टैक्स जमा करते हैं, इसको हम लोग बोलते हैं सेल्फ असेसमेंट टैक्स। ये टैक्स हमने खुद जमा कर दिया। हमारी ही इनकम पे अगर हमारा एम्प्लॉयर जो है वो हमारे बिहाफ पे टैक्स काट के खुद सरकार के पास जमा कर रहा है तो ये प्रोविजन जो होता है ये TDS के अंदर कवर किया जाता है। अच्छा देखिए यहाँ पे कुछ बेसिक सेक्शंस बताए गए हैं जिनके जिनके ऊपर TDS कट सकता है। सच एज रेंट हो गया, अगर आप किसी को रेंटल पेमेंट कर रहे हैं वहाँ पे, कमीशन का पेमेंट हो गया अगर आप किसी को कमीशन करते हैं, प्रोफेशनल फीस करते हैं, सैलरी, इंटरेस्ट, ये तो ये कुछ ऐसे तमाम छोटे-छोटे सेक्शन हैं जिनके ऊपर TDS कटता है। जैसे जैसे हम अपने सेशन में आगे बढ़ेंगे मैं आपको डिटेल में बताऊंगा हर एक सेक्शन के बारे में, उसकी लिमिट के बारे में, प्लस उस पर लगने वाले TDS के रेट के भी बारे में कि मीन्स अगर आप किसी को रेंट देते हैं तो किस रेट से TDS काटेंगे, अगर आप किसी को इंटरेस्ट दे रहे हैं तो TDS किस रेट से काटेंगे, ये सारी चीजें आज मैं आपको डिटेल में बताऊंगा। चलिए आगे चलते हैं इसी के बारे में। But the, but with the help of government, TDS deduction provisions make sure the income tax is deducted in advance from the payments being made by you. अभी जो मैंने आपको बात बताई, देखिए लायबिलिटी तो आपकी तभी निकलेगी जब आप ना पूरा कैलकुलेशन कर लेंगे कि आपकी इनकम कितनी है, पेमेंट आपको कितना मिलना है और प्लस आपके ऊपर लायबिलिटी आ कितनी रही है। बट जो TDS का प्रोविजन होता है वो ये बोलता है कि आपकी इनकम पे, जैसे आप एडवांस टैक्स निकालते हैं ना, एडवांस टैक्स में क्या होता है, आपने साल भर की अपनी इनकम असेस कर ली, अभी भले ही हमारा अप्रैल मई जून तीन क्वार्टर, तीन मंथ का एक क्वार्टर निकला हुआ हो, बट हमको क्या करना होता है, हमको एडवांस टैक्स देना होता है क्योंकि सरकार को ये देश चलाना है और देश चलाने के लिए उसको पैसा चाहिए। अगर हर एक आदमी अपना पूरा साल बीतने के बाद जब अपना टैक्स का असेसमेंट करेगा, उसी समय अगर वो टैक्स जमा करेगा तो पूरे साल हमारा देश कैसे चलेगा। इसलिए क्या होता है, सरकार को पैसे की जरूरत होती है और वो ये कहती है कि हर तीसरे महीने पे आप अपनी इनकम का असेसमेंट करिए और उसके बेसिस पे जो भी टैक्स लायबिलिटी बन रही है उसको एज एन एडवांस टैक्स जमा करिए। एडवांस टैक्स में जमा करने के साथ साथ क्या होगा कि अगर साल कंप्लीट होने के बाद आपकी जो लायबिलिटी है वो कम पड़ रही है तो जो बचा हुआ बैलेंस है वो आप जमा कर सकते हैं। अगर आपकी लायबिलिटी आपने ज़्यादा जमा कर रखी है तो सरकार जो बचा हुआ पैसा है वो आपको रिफंड कर देगा। अब देखिए यहाँ लिखा हुआ the recipient will add the gross amount to his income and the amount of TDS is adjusted against his final tax liability. वही बात मैंने जो आपको बताई, जो फाइनल टैक्स लायबिलिटी निकलती है उसमें से जो अमाउंट होता है ये आपका एडजस्ट कर लिया जाता है। The recipient takes credit for the amount already deducted and paid on his behalf. और ये जो क्रेडिट है ये मिल जाता है किसको, रिसिपेंट को। जो रिसिपेंट होता है जितना भी TDS कटा हुआ है उसका क्रेडिट वो अपने पास ले लेगा और क्रेडिट लेने के साथ साथ वो क्या करता है, इसको अपनी इनकम में जो उसकी इनकम होती है उसको ऐड करता है, प्लस जो उसकी बाकी इनकम है जिसपे TDS नहीं कटा।
वो इनकम भी वो उसको इसमें ऐड करता है अपनी टोटल इनकम की समरी में। उसके बाद वो कैलकुलेट करने के बाद जो टैक्स निकलता है वो उसकी फाइनल लायबिलिटी होती है। ऐसा बिल्कुल नहीं है। सपोज अगर आपकी सैलरी के ऊपर ना टैक्स कटा हुआ है एक लाख रुपए का और आपने जो सैलरी अपनी बताई थी उसके कुछ डिडक्शंस ऐसी थी जो आप बताना भूल गए थे, उन डिडक्शंस को अगर हम टेक इनटू कंसिडरेशन कर लें तो आपकी लायबिलिटी मात्र सत्तर हज़ार रुपये की है। तो अब आप सोचेंगे ना कि तीस हज़ार रुपये जो एक्सेस कटा है ये आपको मिल जाएगा, ये उसी केस में आपको रिफंड मिलेगा जब आपकी जो सैलरी है उसके बाद आपकी कोई और इनकम ना हो। सपोज सैलरी के साथ साथ अगर आपकी तीन लाख रुपए की इंटरेस्ट इनकम भी है तो वो इंटरेस्ट इनकम भी आपकी सैलरी में ऐड हो जाएगी, उसके बाद टोटल इनकम आपकी बढ़ जाएगी। उसके बाद अगर कहीं आपको रिफंड मिल रहा होगा तो ही मिलेगा, अदरवाइज आपको एक्स्ट्रा टैक्स जमा करना पड़ेगा। चलिए आगे चलते हैं, हम जानेंगे when should TDS be deducted and by whom. सबसे इंपॉर्टेंट प्रोविजन ये है, वो इसलिए भी क्योंकि TDS कटा होने का समय आपको पता होना चाहिए कि TDS काटना कब है। सैलरी तो आप बारह महीने देते हैं, तो क्या पहले महीने के साथ ही काट ले या आखिरी में काटे, या सेंटर में काटे या क्वार्टरली काटे, कैसे काटे? तो इसलिए बहुत ज़रूरी है हमको पता होना चाहिए कि TDS हमको काटना कब है और कौन काटेगा। मीन्स जो लाइबिलिटी है वो किसकी होती है। अगर आप किसी संस्था में जॉब करते हैं या किसी ऑर्गेनाइजेशन में हैं तो वहाँ पे तो बहुत सारे लोग हो गए, वहाँ डायरेक्टर हो गया, आपका एचआर हेड हो गया, आपका डिपार्टमेंटल हेड हो गया, तो किसकी लाइबिलिटी है कि वो TDS काट के जमा करेगा? देखिए, any person making specified payments mentioned under the act is required to deduct TDS at the time of making such specified payment. अभी यहाँ पे टर्म यूज हुआ है specified persons and specified payment. तो ये दोनों लोग कौन होते हैं? कुछ ऐसे पेमेंट्स हैं जिनको अगर आप करते हैं तो आपको टैक्स काटना है, वो मैं आपको आगे बताऊंगा। उन्हीं में से कुछ ऐसे पर्सन्स हैं जिनको पेमेंट काटना है, वो कौन से होते हैं? जिनको इनकम टैक्स एक्ट के अंदर स्पेसिफाई किया गया है कि वो पर्सन अगर कोई स्पेसिफाइड पेमेंट करेंगे तो उनको TDS काटना है। But no TDS has to be deducted if the person making payment is an individual or HUF whose books are not required to be audited. अब यहाँ पे ना एक पूरा जिसको हम लोग कह सकते हैं ब्लैंकेट एग्जेम्पशन दे दी गई है। ब्लैंकेट एग्जेम्पशन क्या होता है कि TDS काटने की जिम्मेदारी तो सबकी है, बट वो कौन से लोग हैं जो TDS नहीं काटेंगे, वो कौन है? वो लोग जिनकी बुक्स को ऑडिट करने की रिक्वायरमेंट नहीं है, वो TDS नहीं काटेंगे। यहाँ पे ये बोला गया कि अगर आप बिजनेस करते हैं, आपकी बुक्स बनती हैं, बट आपकी इनकम इतनी नहीं है, या यूं कहें आपका टर्नओवर इतना नहीं है कि आपके टर्नओवर पे ना इनकम टैक्स ऑडिट के प्रोविजंस एप्लीकेबल हों, तो ऐसे केसेस में आपको TDS काटने की भी ज़रूरत नहीं है। मीन्स आप किसी को कितना भी पेमेंट क्यों ना कर रहे हो, आपको यहाँ पे TDS काटने की ज़रूरत नहीं है, क्योंकि आपको ये ब्लैंकेट एग्जेम्पशन मिली हुई है, इसकी वजह से आपको TDS नहीं काटना। आगे चलिए, When should TDS be deducted, इसी के बारे में हम लोग और जानेंगे। यहाँ देखिए लिखा हुआ है, however in the case of rent payment made by individuals and HUF exceeding rupees fifty thousand per month are required to deduct TDS at the rate five percent. यहाँ पे ध्यान रखिएगा, रेंटल की बात हो रही है। रेंटल इनकम अगर आप किसी को रेंट देते हैं और वो किराया पचास हजार रुपए से ऊपर का है तो आपको पाँच परसेंट का TDS काटना है, अगर आप ऑडिट नहीं कराते तो भी। तो जो मैंने आपको एग्जेम्पशन बताई थी वो एग्जेम्पशन इसके ऊपर नहीं है। यहाँ पे आप ना एग्जाम वो लिख सकते हैं एक्सेप्शन, जो एग्जेम्पशन मैंने आपको बताई थी वो इसके ऊपर एप्लीकेबल नहीं है। ये जो प्रोविजन है ये उसके एक्सेप्शन में काउंट होते हैं। आगे बढ़ते हैं। Also such individuals and HUF liable to deduct TDS at the rate 5% need not to apply for TAN. अभी ये बहुत बड़ी बात यहाँ पे लिखी हुई है, ये बोल रहा है कि आपको ना टैन अप्लाई करने की भी जरूरत नहीं है। ऐसा कैसे हो जाएगा, अगर हमारे पास टैन नहीं होगा तो हम TDS काट के जमा कैसे करेंगे? तो जब मैं आगे चलूंगा तो मैं आपको रेंटल के सेक्शन में ये बताऊंगा कि अगर आप रेंट का पेमेंट करते हैं और आपको पाँच परसेंट TDS काटना है पचास हजार रुपए से ऊपर का रेंटल पेमेंट पे, तो वहां पे आप कैसे जमा करेंगे। Your employer deduct TDS at the time of income tax slab rate, blanket rate deducts TDS at the rate of 10% or they may deduct TDS at the rate 20% if they do not have PAN. देखिए मैंने आपको यहाँ पर बताया कि जो रेट होता है वो प्री डिफाइंड होता है। प्री डिफाइंड का मतलब ये है कि आपको हर सेक्शन वाइज रेट बताया हुआ है कि किस सेक्शन में आपको कितना पेमेंट करना है। बट यहाँ पे होता क्या है, कभी-कभी लोग जो सामने वाले होते हैं अगर उन्होंने अपना पैन नंबर आपको नहीं दिया या उनके पास में पैन कार्ड नहीं है, तो ऐसे केसेस में क्या होगा, यहाँ पे जो रेट होते हैं उनको बढ़ा दिया जाता है। तो आपको ये पता होना बहुत ज़रूरी है, अगर आप किसी का TDS काट रहे हैं तो क्या उनके पास में पैन नंबर है? अगर पैन नंबर है वो आपको दे देते हैं तो आप स्पेसिफाइड रेट से ही टैक्स काटेंगे। अगर उनके पास पैन नंबर है वो आपको नहीं देते या उन्होंने पैन अप्लाई नहीं कर रखा, तो ऐसे केसेस में आपको एक हायर रेट होता है, उससे जो अपना हायर रेट होता है वहां से ही अपना ये टैक्स आपको काटना पड़ेगा। चलिए आगे चलते हैं, हम लोग इसी बारे में और जानेंगे। देखिए लिखा हुआ है for most of the rate payment TDS I set the Income Tax Act and TDS is deducted based on these specified rates. अभी मैं आपको जो रेट बता रहा हूँ वो मैंने आपको बताया कि रेट जो होते हैं वो एक्ट में स्पेसिफाइड होते हैं और हर साल जब हमारा यूनियन बजट आता है तो यूनियन बजट में इससे रिलेटेड कुछ प्रोविजंस होते हैं। अगर उन बजट में हमारे कुछ ऐसे प्रोविजंस हैं जहाँ पे इसमें कुछ चेंजेस किए गए हैं तो उन चेंजेस को हम अकाउंट फॉर करेंगे। अगर कोई चेंजेस नहीं है तो हम जो एक्ट में बताए हुए रेट हैं उन्हीं के बेसिस पे इसका पेमेंट करेंगे। If you submit investment proofs for claiming deduction to your employer and your total income is below the taxable limit, you do not need have to pay tax and therefore no TDS should be deducted from your income. देखिए यहाँ पे वही बात लिखी हुई है कि अगर आपने अपने इनकम के जो प्रोविजंस हैं उसके हिसाब से अपनी इनकम टैक्स की कैलकुलेशन कर ली और आपने जितने भी एग्जेम्पशन क्लेम करने थे वो सारे एग्जेम्पशन भी क्लेम कर लिए, और ऐसा करने के बाद आपने क्या किया, सारे एग्जेम्पशन क्लेम कर लिए और उसके बाद जो आपकी टोटल इनकम है वो टैक्सेबल लिमिट से नीचे आ रही है। मींस ऐसे केसेस में जहां पे आपकी इनकम टैक्सेबल से भी नीचे आ रही है तो वहां पे आपको टैक्स काटने की जरूरत नहीं है और TDS के जो प्रोविजन है वो आपके ऊपर एप्लीकेबल नहीं होंगे। आगे चलते हैं, हम लोग बात करेंगे अगली चीज की। यहाँ पे देखिए लिखा हुआ है Similarly, you can submit form 15G and 15H to bank if your total income is below the taxable limit, so do not deduct TDS on your interest income. अभी मैंने जो आपको बात बताई वहां पे मैं सैलरी की बात कर रहा था कि अगर आपको कहीं से सैलरी मिलती है तो ऐसे केसेस में आपको क्या करना है, ऐसे केसेस में आपको वहां पे ऑलरेडी ये डिक्लेरेशन देना है कि जो आपकी टोटल इनकम है वो टैक्सेबल लिमिट से नीचे है। यहाँ पे डिक्लेरेशन मिलने के बाद जो एम्प्लॉयर होगा वो आपकी इनकम पे कोई भी टैक्स नहीं काटेगा। Same goes with the bank, अगर आपको बैंक से कोई इंटरेस्ट इनकम मिलता है तो वहां पे ये दो फॉर्म्स बताए हुए हैं, फॉर्म नंबर 15G और इसी के साथ दूसरा फॉर्म होता है फॉर्म नंबर 15H। अगर हम लोग बात करें इन फॉर्म्स की तो जो भी लोग 60 साल से नीचे के हैं वो ये फॉर्म जमा करेंगे और 60 साल से ऊपर के लोग जो हैं वो देंगे हमारा 15H। तो ये दो फॉर्म्स बताए होते हैं, वो ये फॉर्म अगर आपने जमा कर दिया तो बैंक वाला आपकी इंटरेस्ट इनकम के ऊपर भी कोई TDS नहीं काटेगा। आगे देखिए, in case you have not been able to submit the proof to the employer और employer bank has already deducted TDS and your total income is below the taxable limit, you can file a return and claim refund. ये वही सिंपल सा प्रोसीजर है, मैंने आपको बताया कि अगर आपकी इनकम पे टैक्स कट गया है और टैक्स कटने के बाद आपको ऐसा लग रहा है कि टैक्स नहीं कटना चाहिए क्योंकि आपकी जो इनकम है वो टैक्सेबल लिमिट से नीचे की है, तो ऐसे केसेस में क्या कर सकते हैं, ऐसे केसेस में आप अपना इनकम टैक्स रिटर्न फाइल कर सकते हैं। इनकम टैक्स रिटर्न की ड्यू डेट 31 जुलाई होती है, तो जो करंट ईयर हमारा चल रहा है 31 मार्च 2023 ये कंप्लीट हुआ था। आपकी इसमें जो भी इनकम है आपको 31 जुलाई तक इसका असेसमेंट कंप्लीट करा के अपना रिटर्न फाइल करना है और जो भी आपका रिफंड बन रहा है वो रिफंड आपके अकाउंट में क्रेडिट कर दिया जाएगा। चलिए आगे देखिए, when is the due date for depositing the TDS to the government. अभी क्या हो रहा है, जैसे मैंने आपको बताई कि किसको काटना है वो मैंने आपको बता दिया कि अगर आपको सैलरी मिलती है तो आपका एम्प्लॉयर काटेगा, अगर आपको इंटरेस्ट मिलता है तो आपका बैंक काटेगा, अगर आपको रेंटल इनकम मिलती है तो जो आपका लैंडलॉर्ड है वो काटेगा। मीन जो भी आदमी आपको पैसा दे रहा है या जो भी सोर्स आपको पैसा दे रहा है उसकी जिम्मेदारी है कि वहां पे ही वो TDS काट के जो अमाउंट है वो आपको क्रेडिट करे। अब हम लोग आगे चलेंगे तो बात करेंगे ड्यू डेट के ऊपर कि TDS तो काटना है मैं समझ गया, बट मुझे कब काटना है और कब तक जमा करना है। देखिए, the tax deducted at source must be deposited by the government by the 7th of the subsequent month. जिस मंथ में भी हमारा टैक्स कटा है उसके अगले मंथ की 7 तारीख तक TDS जमा होना चाहिए। For instance, TDS deducted in the month of June must be paid to the government by 7th of July. अभी क्या हुआ, देखिए जून में जो TDS कटा है उसको अगले महीने की, जैसे सपोज जुलाई है तो जुलाई की 7 तारीख तक जमा करना चाहिए। However, TDS deducted in the month of March can be deposited till 30th April. मार्च के महीने में एक एग्जेम्पशन आपको दी जाती है कि अगर मार्च के महीने में कोई टैक्स कटा है तो उसको आप 30 अप्रैल तक जमा कर सकते हैं, अदरवाइज बाकी जितने भी टैक्सेस हैं उनका पेमेंट आपको अगले महीने की 7 तारीख तक करना होता है। For TDS deducted on rent and purchase of property, TDS payment due date is 30 days from the end of the month in which TDS is deducted. अभी प्रॉपर्टी के केस में क्या होता है, जिस भी प्रॉपर्टी का अगर पेमेंट हो रहा होता है, अगर आपने कोई प्रॉपर्टी परचेज करी है तो उस केसेस में क्या होता है कि वहां पे ना आपको TDS का पेमेंट करना होता है। अगर आप पैसा किसी को दे रहे हैं तो वो जो पैसा आप किसी को देते हैं वो जिस मंथ में भी आपने पेमेंट क्रेडिट किया है वो मंथ कंप्लीट होने के बाद जो नेक्स्ट मंथ आता है, from the 30 days from the end of the month, suppose अगर आपने किसी को, हम मैं कहता हूँ ट्वेंटी थर्ड जुलाई को पेमेंट कर दिया, तो ट्वेंटी थर्ड जुलाई के बाद ये मंथ मेरा कंप्लीट होता है थर्टी फर्स्ट जुलाई को, तो थर्टी फर्स्ट जुलाई के बाद से हम लोग यहाँ पे थर्टी डेज काउंट करेंगे और 30 अगस्त जो इसके बाद आएगी ये हमारी ड्यू डेट हो जाएगी। यहाँ तक हमको पेमेंट करना ही करना है इस TDS का, अगर हमने प्रॉपर्टी के केस में डील किया हुआ है। आगे चलते हैं हम लोग बात करेंगे how to deposit TDS. पहले मैंने आपको बताया था काटना किसको है, फिर मैंने आपको ड्यू डेट बताई कि इसको जमा कब तक करना है। अब मैं आपको बताऊंगा कि जमा करने के प्रोविजंस क्या है और इसको हम लोग डिपॉजिट कैसे करेंगे। TDS deduction source has to be deposited using INS 2281 चालान। ये जो है हमारा इनकम टैक्स पोर्टल पे एक चालान होता है, आप यहाँ पे नंबर याद कर लीजिए, चालान नंबर है 281। इस चालान के माध्यम से हम लोग अपना TDS का प्रोविजन करते हैं। जब हम इस चालान को ओपन करते हैं तो यहाँ पे डिटेल में सारी इंफॉर्मेशन आती है कि आपको किस सेक्शन के अंदर अमाउंट डिपॉजिट करना है, कितना अमाउंट आप TDS में जमा करना चाहते हैं, कितना अमाउंट आप एजुकेशन सेस में जमा करना चाहते हैं। यहाँ पे आपको सेक्शन वाइज सारी डिटेल दी जाती है और इसी के साथ साथ जो आपका असेसमेंट ईयर होता है उससे भी रिलेटेड इंफॉर्मेशन रहती है। तो ये सारी डिटेल जो होती है इस चालान में मेंशन होती है। तो ये चालान के माध्यम से अगर आप टैक्स डिपॉजिट करना चाहते हैं तो आप 281 चालान को फॉलो करेंगे और इसके साथ साथ कंप्लीट डिपॉजिट आप करेंगे। अब देखिए आगे बताता हूं मैं आपको कि मैंने क्या किया। सबसे पहले आपको पता चल गया कि TDS काटेगा कौन, फिर काटने के बाद जमा कौन करेगा, उसके बाद हम लोग इसको बैंक के थ्रू कैसे जमा करा देंगे गवर्नमेंट के पास। अब हम लोग बात करेंगे how and when to file TDS return. अगर ये हमने जमा कर दिया है तो जमा करने के बाद हमारी एक जिम्मेदारी ये भी बनती है कि हम सरकार को बताएं कि हमने कितना पैसा जमा किया है, किस पार्टी का जमा किया है, और जमा करने के साथ साथ हमको एक रिटर्न फाइल करके उसको एक्नॉलेजमेंट भी देना होता है। उसी रिटर्न के बारे में हम लोग अब जानेंगे। Filing tax deducted at source return is mandatory for all the persons who have deducted TDS. सबसे इंपॉर्टेंट बात, टैक्स काटने के बाद आपको उसका रिटर्न भरना बहुत ज़रूरी है, क्योंकि आपकी जिम्मेदारी सिर्फ टैक्स काटने से कंप्लीट नहीं होगी। ऐसा बिल्कुल नहीं है कि आपने किसी को पेमेंट किया और करने के साथ साथ अगर आपने उसकी इनकम के ऊपर टैक्स काट लिया है तो इस यहाँ तक करने के साथ आपकी जिम्मेदारी कंप्लीट नहीं होती। आपको उस पर टैक्स काटने के बाद उसका रिटर्न भरना भी बहुत ज़रूरी है, क्योंकि जब आप ये रिटर्न फाइल करेंगे तभी जो सामने वाला पर्सन है उसको क्रेडिट मिलेगा। अगर आपने रिटर्न फाइल नहीं किया तो उसको कोई भी क्रेडिट नहीं दिया जाएगा। TDS return is submitted quarterly and various details need to be furnished like TAN, amount of TDS deducted, type of payment, PAN of deductee, etc. देखिए मैंने आपको बताया कि अगर आप रिटर्न फाइल करते हैं तो उसमें कौन-कौन सी जिम्मेदारियां होती हैं। उसमें सबसे पहले आपको टैन मेंशन करना होता है, अमाउंट ऑफ TDS जाता है, पेमेंट ऑफ टैक्स जाता है, कितना अमाउंट था, उसके बाद डिडक्टी का पैन जाता है जिसपे ये अमाउंट क्रेडिट होना होता है। अभी यहाँ बोला गया है कि TDS returns are filed quarterly, means हर तीसरे महीने ये रिटर्न्स आपको फाइल करने होते हैं। Also different forms are prescribed for filing returns depending upon the purpose and deduction of tax.
तो अलग अलग पर्पस पे डिपेंड करता है कि कौन कौन से पर्पस से आप रिटर्न फाइल कर रहे हो, उस पर ये डिपेंड करता है कि आप कब कब फाइल करेंगे। और जो फॉर्म होता है वो भी डिपेंड करता है different types of TDS payments का, अलग अलग जो सेक्शन होते हैं उसके लिए हमारे पास अलग अलग फॉर्म है। जैसे मैं आगे बढ़ूंगा आपको इसके बारे में डिटेल में पता चलेगा। देखिए, various types of return forms are as follows. Form 26Q ये किस लिए होता है? सैलरी के अलावा सभी के लिए जो पेमेंट होता है वो हम लोग करते हैं form 26Q। यहाँ मैं आपको दो बेसिक फॉर्म बताता हूँ, एक होता है हमारा 26Q, दूसरा होता है हमारा 24Q। तो ये जो हमारा फॉर्म है 24Q, इसमें हम लोग सैलरी का Return देते हैं। उसके अलावा जितने भी रिटर्न्स आपके TDS के जाएंगे वो सारे Return आपके जाएंगे form 26Q से। तो यहाँ मैंने आपको दो बेसिक फॉर्म बताए जिनके थ्रू आपको TDS का पेमेंट करना है और Return फाइल करने हैं। अभी देखिए क्या होता है, क्वार्टर वन थर्टी फर्स्ट जुलाई, ये ड्यू डेट बता रहा हूं मैं आपको कि किस किस डेट पे आपको पेमेंट करके डिपॉजिट करना है अपना Return. तो Return का फॉर्म तो हो गया हमारा 26Q। अभी देखिए जो क्वार्टर हमारा फर्स्ट कंप्लीट होता है इसकी डेट होती है थर्टी फर्स्ट जुलाई, सेकेंड क्वार्टर जो होता है इसकी होती है थर्टी फर्स्ट अक्टूबर, थर्ड क्वार्टर की थर्टी फर्स्ट जनवरी और फोर्थ क्वार्टर की होती है थर्टी फर्स्ट मई। तो जैसे आपने यहाँ पढ़ा थर्टी फर्स्ट मई जो हमारी ड्यू डेट होती है, इसीलिए जो अभी हमारा थर्टी फर्स्ट मार्च 2023 कंप्लीट हुआ है इसकी ड्यू डेट होती है थर्टी फर्स्ट मई। मीन्स अभी आज से अगर हम लोग काउंट करेंगे तो आज से हमारे पास थर्टी फर्स्ट मई जो करंट मंथ चल रहा है इसकी जो लास्ट डेट होगी यहाँ पे हमको थर्टी फर्स्ट मार्च जो हमारा पिछले फाइनेंशियल ईयर का लास्ट क्वार्टर था इसका Return फाइल करना है। तो अभी हम लोग इस पे बात कर रहे हैं, हम लोग को थर्टी फर्स्ट मई तक अपना ये Return जो है पिछले क्वार्टर का इसको फाइल करना है। आगे देखिए यहाँ पे मैं आपको डिटेल में बताऊंगा सेक्शंस के बारे में कि किस किस सेक्शन के तहत आप TDS काटते हैं। तो ये पार्ट आपके लिए बहुत जरूरी होने वाला है क्योंकि कंप्लीट डिटेल आपको पता चलेगी किस सेक्शन में पेमेंट कटेगा, कितना पेमेंट कटेगा और कौन-कौन से रिटर्न्स उसके फाइल होंगे, उनकी रिस्पेक्टिव Due Dates हमारी कौन-कौन सी होने वाली है। तो देखिए यहाँ पे क्या हो रहा है, सबसे पहले हमारे फॉर्म्स होते हैं ट्वेंटी फोर क्यू, जैसे मैंने आपको बताया था ये फॉर्म हमारा होता है सैलरी के लिए, जो भी हमारा सैलरी का पेमेंट होता है वहां पे हम इस फॉर्म के माध्यम से अपना टैक्स का पेमेंट करते हैं। क्वार्टर वन जो होता है ये मैंने आपको ऑलरेडी बता दिया कि थर्टी फर्स्ट जुलाई जो होती है ये हमारी डेट होती है इसका पेमेंट करने की। क्वार्टर टू जो होता है वो थर्टी फर्स्ट अक्टूबर होती है, क्वार्टर थ्री के लिए थर्टी फर्स्ट जनवरी, क्वार्टर फोर के लिए हमारा थर्टी फर्स्ट मई। ये चार डेटें आपको याद रखनी है अगर आप ट्वेंटी फोर फॉर्म के माध्यम से सैलरी का Return फाइल कर रहे हैं। दूसरा हमारा होता है form 27Q, ये क्यों होता है? TDS made on payment made to non resident except salary. अगर आप किसी एनआरआई को पेमेंट करते हैं वो भी पेमेंट सैलरी के अलावा किसी और चीज का कर रहे हैं तो वहां आपको सत्ताईस क्यू का ये फॉर्म जो है इसको फाइल करना पड़ेगा। और इस फॉर्म को फाइल करने की Due Dates हमारी कौन कौन सी हो गई, क्वार्टर वन की जो होती है वो थर्टी फर्स्ट जुलाई हमारी हो गई, क्वार्टर टू की जो हो गई वो थर्टी फर्स्ट अक्टूबर, क्वार्टर थ्री की thirty first January and quarter four की थर्टी फर्स्ट मई। ये और ये डेट्स हमारी सेम होती हैं, तो चाहे आपका फॉर्म कोई भी हो आप इन डेट से काम चला सकते हैं।
आगे देखिए, नेक्स्ट हमारा होता है form 26 QB, ये होता है TDS on sale of property. मैंने आपको बताया था कि अगर आप कोई भी प्रॉपर्टी सेल करते हैं तो जिसको भी आप पेमेंट कर रहे हैं वहां पे आपको एक TDS काटना होता है। ये TDS पेमेंट आप तभी काटते हैं जब प्रॉपर्टी की वैल्यू जो है वो 50 लाख से ऊपर की होती है। अगर आप कोई प्रॉपर्टी बेच रहे हैं जहां पे आपका कंसिडरेशन जो है वो 50 लाख से ऊपर का है तो आपको डायरेक्ट पेमेंट नहीं करना, जो भी आपका सेलर है आपको उसके पेमेंट के हिसाब से TDS काटना है। TDS काट के आपको ये 26 QB का फॉर्म फाइल करना है और TDS को जमा करना है और जो बचा हुआ पेमेंट है वही आप जमा करेंगे। देखिए इसकी डेट क्या होती है, 30 days from the end of the month in which TDS is deducted. जिस महीने में भी आपने TDS काटा उसके 30 दिन के अंदर आपको ये पेमेंट करना होता है और करके 26 QB का ये फॉर्म फाइल करते हैं और आप इसको क्रेडिट देते हैं रिस्पेक्टिव आपका जो सेलर है उसको। नेक्स्ट देखिए हमारा आता है form 26 QC। ये जो 26 QC का फॉर्म होता है ये हमारा होता है TDS on rent का। ये होता है 30 days from the end of the month in which TDS is deducted. 30 दिन के जिस महीने में भी आपने TDS काटा है उसके 30 दिन के अंदर आपको ये 26 QC का फॉर्म फाइल करना है और फाइल करने के बाद ही जो आप इसका पेमेंट है वो कर सकते हैं। आगे चलते हैं, देखिए अब मैं आपको बताऊंगा TDS सर्टिफिकेट के बारे में। ये बहुत इंपॉर्टेंट पार्ट है हमारी आज की प्रेजेंटेशन का, क्योंकि देखिए TDS आपने काट लिया, बहुत जगह ऐसा होता है कि TDS काट लेने के बाद आपका TDS जो है वो जमा नहीं किया जाता और ना जमा करने की वजह से एक तो देखिए पहले ही आपकी इनकम पे टैक्स कट गया, तो जो आपकी लायबिलिटी बन रही थी वो ऑलरेडी कटी हुई है, आपको शुरुआत में ही कम पैसा दिया गया। उसके बाद अगर वो पैसा ना टाइम पे जमा नहीं किया जाएगा तो क्या होगा कि जब आप अपनी इनकम का Return फाइल करेंगे तो पैसा जो आपको रिफंड मिलना था उस रिफंड मिलने की वजह से आपको दोबारा पेमेंट करना पड़ सकता है। वो पेमेंट आपको इसलिए करना पड़ सकता है क्योंकि आपने TDS का सर्टिफिकेट नहीं लिया था। तो दोस्तों आप सभी को बहुत अच्छे तरीके से ये बात ध्यान रखनी है कि कहीं पे भी अगर आपका टैक्स कट रहा हो तो आपको TDS सर्टिफिकेट जरूर लेना है। चलिए अब वापस आते हैं, हम लोग अब बात करेंगे TDS सर्टिफिकेट क्या होता है। Form 16, form 16A, form 16B and form 16C all are different type of TDS certificate. अलग अलग नाम होते हैं, कहीं पे form 16, 16A, 16B, 16C, ये डिपेंड करता है कि कहाँ से आपको सर्टिफिकेट मिल रहा है, उसके बेसिस पे नाम है ये। TDS certificate have to be issued by the person deducting TDS to the assessee whose income TDS was deducted while making payments. जिसका भी पेमेंट करके वो TDS काटा जाता है वो ये सारे जो पेमेंट है ये करते हैं। For instance, bank issue form 16A to the depositor when TDS is deducted on the interest of FD. Form 16 is issued by the employer to employee. Salary के केस में आपको फॉर्म 16 मिलता है, इसीलिए लोगों को आपने कहते हुए सुना होगा कि आपका जो फॉर्म 16 होता है उसी के बेसिस पे जो आपका इनकम टैक्स का Return है वो फाइल किया जाता है। बैंक वाले क्या करते हैं, बैंक वाले आपको फॉर्म 16 देते हैं, क्योंकि सैलरी के लिए आप एक बात ध्यान रख सकते हैं कि जो भी TDS आपकी सैलरी पे कटा है उसके लिए आपको मिलेगा फॉर्म 16।
और अदर देन सैलरी आपका जितना भी TDS कटा है उसके लिए आपको मिलेगा फॉर्म 16 ए। तो ये आपको ध्यान रखना है कि जो 16 ए होता है वो अदर देन सैलरी का है और 16 जो है वो आपका सैलरी का है। यहाँ पे भी एक पार्ट ए और पार्ट बी होता है। पार्ट ए में आपकी सैलरी की डिटेल होती है, पार्ट बी जो होता है वो कंप्लीट कंप्यूटेशन होता है, जहाँ पे वो सारी चीज़ें लिखी रहती हैं जो आप जानना चाहते हैं। आगे चलते हैं दोस्तों, मैं आपको बताऊंगा इसी सर्टिफिकेट के बारे में कि कब कब ये सर्टिफिकेट इशू होना चाहिए। देखिए फॉर्म 16 जैसे मैंने आपको बताया है, फॉर्म 16 हमारा होता है सैलरी के लिए। सैलरी के लिए जो हमारा फॉर्म 16 आता है वो किस लिए होता है, वो ईयरली दिया जाता है, क्योंकि आपको भी पता होगा कि जो सैलरी पे TDS कट रहा है तो लास्ट में जाके उसका कंप्यूटेशन होता है और वो थर्टी फर्स्ट मई तक आपको इशू कर दिया जाता है। अभी हम लोग अगर फॉर्म 16 ए की बात करें तो ये होता है नॉन सैलरी पेमेंट जितने भी उनके लिए। तो ये Return भी मैंने आपको बताया था कि ये क्वार्टरली फाइल होते हैं, तो क्वार्टरली फाइल होने के साथ साथ आपको जो ड्यू डेट उसकी होती है उसके बाद 15 दिन के अंदर आपको ये ना फॉर्म 16 ए इशू कर देना है। अगर आपने किसी का TDS काटा हुआ है तो जो भी आपकी ड्यू डेट थी Return की, उस Return की ड्यू डेट के 15 दिन के अंतराल पे आपको ये फॉर्म 16 ए इशू कर देना है। आगे चलते हैं, देखिए नेक्स्ट होता है हमारा form 16 B, TDS on sale of property. अगर हमने आपको प्रॉपर्टी का प्रोविजन बताया था, यहाँ पे जो हमारा फॉर्म एप्लीकेबल होता है वो होता है form 26 QB। छब्बीस क्यूबी का जो फॉर्म होता है यहाँ पे आप देते हैं फॉर्म 16 बी। इसकी फ्रीक्वेंसी क्या होती है, जितनी बार आप TDS काटेंगे उतनी बार आपको ये फॉर्म देना पड़ेगा। यहाँ पे देखिए लिखा हुआ है एवरी ट्रांजैक्शन, इसका मतलब क्या हो गया, जितनी बार भी आप TDS काटेंगे आप जमा करेंगे। अगर आपने कोई TDS नहीं काटा तो ये फॉर्म आपको नहीं देना है। इसकी फ्रीक्वेंसी क्या हो गई, 15 days from the end of filing date. जो भी आपकी ड्यू डेट थी फाइलिंग की उसके बाद 15 दिन के अंदर आपको ये फॉर्म इशू करना है। देखिए अभी क्या हो रहा है, यहाँ पे ये नहीं लिखा है 15 days from the date of filing. अगर 15 days from the date of filing लिखा होता है तो इसका मतलब ये है कि जिस भी दिन आपने फाइल किया उसके 15 दिन के अंदर आपको ये फॉर्म इशू कर देना है। बट यहाँ पे लिखा हुआ है 15 days from the due date of filing. ये बात डिपेंड करती है कि अगर आपने ड्यू डेट के बाद कोई फॉर्म फाइल किया है तो भी भले ड्यू डेट के बाद आपके 10-15 दिन निकल चुके हैं तो भी ऐसे केसेस में क्या होगा, आपको जो फॉर्म 16 बी या 16 ए इशू करना है वो 15 days from the due date ही आप कैलकुलेट करेंगे। भले ही अगर आप 14 दिन बाद आप ये Return फाइल करते हैं तो नेक्स्ट डे जब आप ये Return फाइल कर देंगे उसी के बाद इसकी ड्यू डेट भी आ जाएगी। तो यहाँ पे आपको ड्यू डेट जो लिखी है इसको ध्यान रखना है। नेक्स्ट होता है हमारा form 16 C TDS on rent. Every transaction, ये भी जितनी बार हम लोग ट्रांजेक्शन करेंगे वही देना है। और यहाँ पे भी लिखा हुआ है 15 days from the due date of filing. तो जितने भी प्रोविजन मैंने आपको बताए इसमें सारी चीजें जो है वो ड्यू डेट के ऊपर ही आ रही हैं, तो ये ड्यू डेट आपको ध्यान रखनी है। चलिए दोस्तों आगे चलते हैं, मैं बताऊंगा कि फॉर्म काटने के बाद जो पेमेंट है वो आपको कहाँ मिलेगा। तो अगर सपोज आपका TDS कट गया है, आपको फॉर्म 16 भी मिल गया, तो इसका क्रेडिट आप कैसे लेंगे? तो देखिए होता क्या है, आपने देखा होगा जब अपना इनकम टैक्स Return भरते हैं तो वहां पे आपको आईटीआर का फॉर्म मिलता है।
उसी आईटीआर के फॉर्म के साथ साथ आपको एक मिलता है जिसको हम लोग बोलते हैं फॉर्म 26 एएस। तो जो हमारा ये form 26 AS होता है ये क्या करता है, it is important to understand how TDS is linked to your PAN. TDS deductions are linked to PAN numbers both for the deductor and deductee. तो जो हमारे डिडक्टर और डिडक्टी होते हैं दोनों के पैन के साथ में ना ये लिंक होता है। वो लिंक ऐसे होता है कि सपोज अगर आपने किसी का TDS काटा तो आप अपना पैन नंबर डालेंगे, अपना पैन नंबर डालेंगे और TDS काटेंगे। प्लस जिसका टैक्स काट रहे हैं उसका भी आप पैन नंबर डालेंगे, क्योंकि तभी तो उसको ना क्रेडिट मिलेगा। ये आपस में लिंक होता है। जैसे ही आपने पैन नंबर डाल के उसका टैक्स डिपॉजिट किया और उसका पैन नंबर डाला, रिस्पेक्टिव जो फॉर्म होगा वो उसका 26 एएस जो फॉर्म होता है वहां पे उसको क्रेडिट मिल जाएगा। मीन्स पैसा काट के आपने दूसरी जगह जमा कर दिया तो जैसे ही आप इसमें डालेंगे 26 एएस में आपका रिफ्लेक्शन आ जाएगा। चलिए आगे देखिए, if TDS has been deducted from any income you must go through the form 26 AS. This form is consolidated tax statement that is available for all PAN holders. अगर आप Return अपना फाइल कर रहे हैं तो इस बात को बहुत ध्यान से समझ लीजिए कि कभी भी आपको अपना Return form 26 AS देखे बिना फाइल नहीं करना, क्योंकि बहुत सारे केसेस में ऐसा क्या होता है कि आपने अपना पैन लगाया हुआ है, वहां पे आपका टैक्स कट गया, बट हो सकता है आपको पता ही ना चला हो कि आपका टैक्स कटा हुआ है, और टैक्स कटने के बाद वो 26 एएस में आपको क्रेडिट उसका मिल जाता है। तो अगर Return फाइल करते समय आपने वो फॉर्म खोल के ही नहीं देखा तो वहां पे क्या होगा, कुछ ऐसा क्रेडिट वहां पे पड़ा रह जाएगा जो आपको रिफंड मिल सकता था, या वहां पे कुछ ऐसी इनकम शो हो रही होगी जिसको आपको अपने Return में कंसोलिडेट करना था, बट आपने अपना form 26 AS खोल के ही नहीं देखा, इस वजह से वो आप कंसोलिडेट नहीं कर पाएंगे। तो ऐसे केसेस में जो Return होता है वो भी फॉल्टी हो जाता है, प्लस जो पेमेंट आपको रिफंड में मिलना चाहिए था वो पेमेंट भी रिफंड आपको नहीं मिलेगा। चलिए दोस्तों आगे मैं इसी बारे में आपको बताऊंगा। Since all the TDS is linked to your PAN, this form list out the detailed of TDS deducted. जैसे मैंने आपको बताया सारे ट्रांजैक्शंस इससे लिंक हैं, तो लिंक होने की वजह से ही जितने भी पेमेंट होते हैं वो सारे फॉर्म इस पे दिखते हैं, whether are those salary, interest income और अदर इनकम if any. कोई भी इनकम आपकी हो, भले वो सैलरी की हो, इंटरेस्ट की हो, रेंटल की हो, कमीशन की हो, प्रोफेशनल फीस हो, हर इनकम जो होती है वो आपकी यहाँ पे शो हो रही है। This form is also available in directly paid by you as advance tax, self assessment tax. मैंने आपको जैसे बताया ये कोई स्पेसिफिक TDS का फॉर्म नहीं होता, यहाँ पे जो भी टैक्स के पेमेंट होते हैं आपको सब दिखते हैं। तो भले आपका टैक्स कटा हो, आपने कोई एडवांस टैक्स जमा किया हो या आपने कोई सेल्फ असेसमेंट टैक्स जमा किया हो, कोई भी टैक्स का पेमेंट आपने किया होगा वो सारे ही पेमेंट आपको इस form 26 AS में शो होंगे। तो आपको अपना Return फाइल करते समय ये फॉर्म जरूर ध्यान रखना है। This means it becomes important for you to mention your PAN correctly whether TDS applicable.
और नॉट. इसी का मतलब ये होता है कि आपको अपना पैन नंबर मेंशन करना करेक्टली बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, क्योंकि अगर आपका पैन नंबर ही सही नहीं होगा तो आपको क्रेडिट मिलने में दिक्कत आएगी। चलिए दोस्तों आगे चलते हैं और मैं आपको बताऊंगा कि Return के जो फाइल है इसको हम लोग अपलोड कैसे करते हैं। आपने Return की फाइल बना ली तो क्या करना पड़ेगा, आपको इनकम टैक्स की वेबसाइट पर जाना है, ई फाइलिंग पे इनकम टैक्स फॉर्म, यहाँ पे ना कुछ फॉर्म आते हैं हमारे इनकम टैक्स के, उन फॉर्म्स को जब हम फाइल करेंगे तो ये जो Return का फॉर्म है ये हमारा अपलोड होगा। तो इसमें क्या होता है, आपको ई फाइल के ऑप्शन पे जाना है, उसके बाद इनकम फॉर्म्स के अंदर में आपको file income tax forms on the dashboard ये एक ऑप्शन मिलता है जहाँ पे आप जितने भी फॉर्म हैं इनको अपलोड करते हैं और यहाँ पे आपको रेलेवेंट फॉर्म फाइल करना है और डिजिटल सिग्नेचर और इलेक्ट्रॉनिक वेरिफिकेशन कोड जिसको हम लोग ईवीसी बोलते हैं, इसके माध्यम से अपना जो फॉर्म है आप साइट पे ही अपलोड कर देंगे। तो यहाँ पे देखिए फायदा क्या हुआ, जो मैंने आपको बताया था कि कहीं कहीं आपको टैन नंबर की रिक्वायरमेंट नहीं है, तो जहाँ पे आपको नो टैन रिक्वायर्ड है वहां पे आप इस तरीके से जाके अपना Return फाइल कर सकते हैं। चलिए आगे चलते हैं, मैं आपको बताऊंगा डिफरेंट टाइप्स ऑफ TDS के बारे में। अभी देखिए मैंने आपको बता दिया कि पेमेंट कटता कैसे है, कौन काटता है, कब जमा होता है, ड्यू डेट क्या होती है, सर्टिफिकेट कब दिया जाता है और Return कैसे अपलोड करते हैं। अब हम लोग बात करेंगे इंडिविजुअल हर अलग-अलग सेक्शंस की, उन सेक्शंस में कितनी लिमिट है और हम लोग पेमेंट कैसे करते हैं। तो पहले तो मैं आपको एक ओवरव्यू बता दूं कि कौन-कौन से इंपॉर्टेंट सेक्शंस होते हैं जो आपके लिए जानना जरूरी है। सबसे पहले हमारा होता है सैलरी का, उसके बाद आता है पेमेंट टू कॉन्ट्रैक्टर्स, उसके बाद आती है हमारी कमीशन पेमेंट, फिर आता है सेल ऑफ हाउस, फिर insurance commission, interest on securities, interest other than interest on securities, rental payment, professional fees, online gaming and winning from games like lottery etcetera. तो ये कुछ हमारे इंपॉर्टेंट सेक्शंस होते हैं जो आपको जानना जरूरी है, क्योंकि इन्हीं सेक्शंस पे बेसिकली जो TDS पूरा है वो रिवॉल्व करता है। अगर 100 पेमेंट TDS के कट रहे होते हैं तो उस 100 पेमेंट के अंदर से भी हम कह सकते हैं कि 90 पेमेंट जो हो रहे हैं वो इसी सेक्शन के होते हैं, बाकी जो रिमेनिंग 10% हैं वो इसके बाहर से हो सकते हैं। चलिए दोस्तों आगे बढ़ते हैं। जैसे मैंने आपको डिटेल में बताया था कि मैं आपको सारी सेक्शंस के बारे में डिटेल बताऊंगा कि कब कब आपको पेमेंट काटना है, कितना कितना पेमेंट काटना है और अमाउंट और उसके साथ साथ रेट कितना रहेगा। तो इस टेबल से स्टार्ट करते हैं। यहाँ मैंने सबसे पहले आपको बताया सैलरीज के बारे में। जो सैलरी का हमारा सेक्शन होता है वो होता है हमारा 192। 192 सैलरी का सेक्शन होता है। इसके अंदर जो हमारा एवरेज रेट होता है वो कटता है TDS पे। अब जो TDS हमारा इसके ऊपर कट रहा है वो हमारा एक एवरेज रेट पे कटता है। एवरेज रेट पे कटने का मतलब क्या है कि यहाँ पे हम लोग लिख सकते हैं स्लैब रेट। तो स्लैब रेट के ऊपर ये हमारा पेमेंट कटा जाता है। तो इसका मतलब क्या हो गया कि सैलरी पे ना टैक्स कटने का कोई रेट नहीं बताया गया है कि हमारी और आपकी सैलरी है इस पे 20% टैक्स कटना है। तो हो सकता है जिसकी सैलरी आठ दस हजार रुपए हो उस पर भी 20% कट जाए, या जिसकी सैलरी करोड़ों में है उसके ऊपर भी 20% कट रहा है। तो इसलिए इसको इवन मेंटेन करने के लिए इसके ऊपर कोई रेट नहीं बताया गया। यहाँ पे क्या होता है, हम लोग एक एवरेज रेट निकाल लेते हैं उसकी रिस्पेक्टिव सैलरी को काउंट करके, उसी बेसिस के ऊपर हम लोग टैक्स काटते हैं। नेक्स्ट हमारा होता है 192 ए। यहाँ पे क्या होता है, अगर हम लोग अपने ईपीएफ से कुछ भी प्री मैच्योर विड्रॉल करते हैं, ईपीएफ से हम लोग पैसा निकाल लेते हैं प्री मैच्योर, तो वहां पे क्या होता है पचास हजार रुपए की लिमिट होती है और इससे ऊपर का अगर हम लोग पेमेंट निकालते हैं तो 10% के रेट से हमारा टैक्स काटा जाता है। नेक्स्ट हमारा होता है interest on securities. Interest on securities means अगर कोई भी सिक्योरिटी आपने कहीं रखी हुई है, उसके ऊपर कोई भी आपको इंटरेस्ट मिल रहा है और वो इंटरेस्ट दस हजार से ऊपर का मिल रहा है तो टेन परसेंट के रेट से टैक्स आपका कटेगा। एक आपको ना ये थ्रेशोल्ड लिमिट याद करने की जरूरत है, वो इसलिए क्योंकि हर अमाउंट पे TDS नहीं कटता, जब आप उस थ्रेशोल्ड के ऊपर चले जाते हैं तभी आपका पेमेंट कटता है। नेक्स्ट हो गया हमारा 194 का, जो कि डिविडेंड की बात करता है। अगर आपको किसी कंपनी से डिविडेंड का पेमेंट मिल रहा है और वो डिविडेंड आपका पांच हजार से ऊपर का है तो भी आपका दस परसेंट TDS कटेगा, चाहे आप इंडिविजुअल हो या फिर एचयूएफ। उसके बाद अगर आपको बैंक से इंटरेस्ट मिलता है तो ये हमारा होता है 194 ए के कवर होता है। और यहाँ पे क्या होता है, अगर बैंक से मिल रहा है तो लिमिट चालीस हजार है और बैंक के अलावा किसी और से मिल रहा है तो लिमिट आपकी मात्र पांच हजार रुपए की है। और यहाँ पे भी जो TDS का रेट हमारा है वो दस परसेंट का है। दस परसेंट के रेट से ही हमारा टैक्स कटेगा अगर आपको इंटरेस्ट मिलता है, चाहे वो इंटरेस्ट आपकी बैंक से हो और या फिर इंटरेस्ट वो आपको कहीं और से मिल रहा हो। नेक्स्ट हमारा हो जाता है सीनियर सिटीजन का। जो हमारे सीनियर सिटीजन होते हैं उनके लिए ये लिमिट जो चालीस की थी इसको यहाँ पे दस हजार रुपए से बढ़ा दिया गया है और ये लिमिट हो गई हमारी पचास हजार। और यहाँ पे भी जो अमाउंट होता है वो दस परसेंट के रेट से ही कटता है। नेक्स्ट हमारा हो गया विनिंग ऑन लॉटरीज गैम्बलिंग। तो लॉटरी और गैम्बलिंग के केस में भी जो पेमेंट है अगर वो आपको दस हजार से ऊपर का मिल गया तो यहाँ पे जो लिमिट है वो लिमिट तो दस ही हजार रुपए की है, बट जो टैक्स रेट है वो हायर हो जाता है क्योंकि आपको सडन इनकम मिली है, कोई इनकम ऐसी नहीं है जिसके लिए आपने कोई एफर्ट किया हो या कुछ हो। तो इसमें क्या होता है, यहाँ पे टैक्स रेट हायर हो जाता है। वो पैसा भी कटने के बाद आप उसको कैलकुलेशन में ला सकते हैं और अगर आपकी इनकम स्लैब रेट से नीचे आ रही है तो ये पैसा आपको रिफंड मिल सकता है। आगे चलते हैं हम लोग नेक्स्ट स्लाइड की तरफ। हम लोग बात करेंगे अब अदर सेक्शंस की। यहाँ पे देखिए 194 सी का सेक्शन होता है। ये क्या होता है, ये कॉन्ट्रैक्चुअल पेमेंट का होता है। ये देखिए अभी क्या हो गया, अगर हम लोग ने सिंगल पेमेंट किया है तो लिमिट हमारी तीस हजार की है। अगर किसी कॉन्ट्रैक्टर को आप सिंगल पेमेंट करते हैं और तीस हजार रुपए से ऊपर का करते हैं तो यहाँ पे आपको एक परसेंट से TDS काटना है इंडिविजुअल के केस में और अदर्स के केस में दो परसेंट। और कोई ऐसा कॉन्ट्रैक्टर जिसके साथ आप साल भर कुछ ठेका करते हैं उसका लिमिट पेमेंट अगर एक लाख से ऊपर का होता है तो ऐसे केसेस में आपको एक परसेंट इंडिविजुअल का और दो परसेंट अदर के रेट में TDS काटना है। नेक्स्ट होता है हमारा ट्रांसपोर्टर का सेक्शन। ट्रांसपोर्टर का होता है 194 सी। यहाँ पे कोई लिमिट नहीं है, अगर डिक्लेरेशन पैन के साथ में दी हुई है तो आप इसी रेट से TDS काटेंगे। नेक्स्ट हो गया हमारा 194 डी का, ये होता है हमारा इंश्योरेंस कमीशन का। यहाँ पे अगर आपने पंद्रह हजार रुपए से ऊपर की कमीशन आ रही है इंश्योरेंस की तो पांच परसेंट के रेट से आपको इंडिविजुअल पे TDS कटेगा और अदर्स के केस होगा तो दस परसेंट के रेट से TDS कटा जा रहा है। नेक्स्ट हमारा हो गया 194 डी ए। दोस्तों इस सेक्शन को ध्यान से समझिएगा क्योंकि ये होता है हमारा लाइफ इंश्योरेंस पॉलिसी का, और यहाँ पे बोला गया है किसी भी लाइफ इंश्योरेंस पॉलिसी के केस में अगर आपको एक लाख से ऊपर का पेमेंट किया जा रहा है तो एक परसेंट TDS कटेगा, भले ही आप इंडिविजुअल हो या फिर आप कोई नॉन इंडिविजुअल हो, आप प्राइवेट लिमिटेड कंपनी या कोई कंपनी चलाते हो।
नेक्स्ट हमारा हो गया 194 ई, ये हमारा एनएसएससी का होता है। 194 एफ होता है repurchase units of mutual fund. अगर आप किसी म्यूचुअल फंड की यूनिट रीपर्चेज करते हैं तो ऐसे केसेस में जो रेट आता है वो 20% का है। नेक्स्ट हमारा कमीशन का आता है। कमीशन देखिए, एक तो आपकी लॉटरी से हो सकती है, प्लस दूसरी आपकी कमीशन ऑफ ब्रोकरेज हो सकती है, 194 जी और 194 एच। तो यहाँ पे दोनों ही केसेस में पंद्रह पंद्रह हजार रुपए की लिमिट है। दोनों ही केसेस में पंद्रह पंद्रह हजार के थ्रेशोल्ड के ऊपर अगर आप जाएंगे तो आपको जो टैक्स का पेमेंट है वो काटा जाएगा। और ये रेट यहाँ पे जो होता है वो 5% का ही है। तो आपको यहाँ पे ध्यान रखना है कि हर जगह तो हम लोग ने ज़्यादा रेट से TDS काटा हुआ है, बट अगर यही पेमेंट हमारा कमीशन का या फिर ब्रोकरेज की इनकम का है तो यहाँ पे जो रेट हमारा है वो मात्र 5% का ही लगता है। आगे चलते हैं नेक्स्ट अपनी स्लाइड की तरफ। यहाँ पे हम लोग बात करेंगे अदर इंपॉर्टेंट सेक्शंस की, जैसे कि rental on plant and machinery अगर एक हो गया तो यहाँ पे ढाई मतलब 2.40 लैक्स इसको हम लोग कन्वर्ट कर सकते हैं तो बीस हजार रुपए महीना, बीस हजार रुपए महीने से ऊपर का अगर पेमेंट हम लोग कर रहे हैं तो 2% के रेट से TDS कटेगा। बिल्डिंग के केस में भी ये बीस हजार रुपए है, यहाँ पे बट जो रेट है वो 10% का हो जाता है। तो यहाँ पे अगर आप देखेंगे तो 8% का इंक्रीमेंट है दोनों के बीच में। उसके बाद 194 जो के होता है ये हमारी बात करता है payment of dividends by mutual fund. जो हमारे म्यूचुअल फंड डिविडेंड देते हैं वो डिविडेंड अगर पचास हजार, पांच हजार रुपए से ऊपर का किसी ने डिविडेंड दिया है तो यहाँ पे 10% के रेट से हमारा TDS कट रहा है। और 194 एल ए जो है वो हमारा बोलता है compensation by transfer of certain immovable agricultural property. ये प्रॉपर्टी अगर आप ट्रांसफर करते हैं और 2.5 लाख रुपए से ऊपर का पेमेंट आपको मिला तो यहाँ पे भी 10% TDS कटेगा, भले ही आप इंडिविजुअल की कैटेगरी में हो, एचयूएफ हो या फिर आप एक प्राइवेट लिमिटेड कंपनी चलाते हो। और लास्ट में जो दो हमारे सेक्शन है 194 एल ए, ये हमारे इमूवेबल प्रॉपर्टी से रिलेटेड बात करते हैं। और यहाँ पे भी जो लिमिट है वो हमारी 2.5 लाख की है और रेट जो है वो हमारा 10% का ही है। तो 2.5 लाख और 10% इसी के हिसाब से जो भी रेट आपके ऊपर एप्लीकेबल होगा आप उसके अकॉर्डिंग TDS काटेंगे। तो दोस्तों अगला बात जो मैं आपको बताऊं वो होता है हमारा 194 L A, L B, L B. ये जो तीनों सेक्शन हमारे होते हैं ये लिंक होते हैं इंटरेस्ट इनकम से रिलेट करने के लिए। तो यहाँ पे क्या होता है, जो हमारी इंटरेस्ट इनकम मिलती है वो किसी भी यूनिट की हो, बिजनेस ट्रस्ट की हो या फिर किसी नॉन रेजिडेंट की हो, तो यहाँ पे ना लिमिट कोई भी नहीं है। मीन्स क्या होता है, यहाँ पे आप कोई भी एग्जेम्पशन नहीं देंगे, भले ही आपकी हजार रुपए की ही हो, आपको सिर्फ रेट ध्यान रखना है। इंडिविजुअल के केस में 5% है और ये सारे केसेस जो है अगर आप 194 एल बी ए को कंसीडर करते हैं तो ये बिजनेस ट्रस्ट से रिलेट करता है। यहाँ पे रेट जो है 10% है, आपको दोनों ही केसेस में रेट भी सेम मिलेंगे और रेट सेम मिलने के साथ साथ चाहे आप इंडिविजुअल या नॉन इंडिविजुअल एच यू एफ हो, ये दोनों ही रेट हर कैटेगरी में सेम है। 194 एन एफ की अगर हम लोग बात करें तो ये होते हैं जो भी हम कैश देते हैं नॉन फाइलर्स को, payment of certain amounts to cash to non filers. अब देखिए ये जो लिमिट आ रही है ये 2 लाख रुपए की लिमिट, ये लिमिट हर किसी के ऊपर एप्लीकेबल है, भले ही हम और आप क्यों ना हो। ये क्या होता है, अगर आप कैश में भी किसी को पेमेंट करते हैं और वो पेमेंट 2 लाख रुपए से ऊपर का है तो 2% के रेट से वहां पे TDS जरूर काटा जाएगा। तो आपको ये बात ध्यान रखनी है कि किसी को भी पेमेंट अगर आप कर रहे हैं तो ये निकाला जाएगा। Certain amount of cash to non filers, यहाँ पे क्या होता है कि दूसरा सेक्शन है, ये बोलता है कि कैश का अगर आप पेमेंट करते हैं और एनएफ की कैटेगरी जो होती है कि बैंक्स के ऊपर एप्लीकेबल ज़्यादा होती है, वहाँ पे जो लिमिट होती है वो हायर लिमिट रखी गई है और रेट भी जो है वो आपका हायर कैटेगरी का होता है। दो परसेंट से ना काट के जो पेमेंट है वो आपका पाँच परसेंट के रेट से काटा जाता है। आगे चलते हम लोग बात करेंगे 194 ओ, पी, क्यू और एन आर। दोस्तों ये चार ऐसे इंपॉर्टेंट सेक्शंस हैं जो कि ऑनलाइन ट्रांजैक्शंस पे लगते हैं। 194 ओ जो हो गया हमारा ई कॉमर्स पार्टिसिपेंट्स का हो गया, 194 हो गया एस सी सीनियर सिटीजन के लिए, स्पेसिफाइड सीनियर सिटीजन जो होते हैं उनके लिए। क्यू हमारा हो गया purchase of goods exceeding rupees fifty lakh. ये सेक्शन हमारा ना 1 जुलाई 2021 से एप्लीकेबल हुआ था। उसके बाद अभी क्या है, कुछ अमेंडमेंट्स आ गए हैं। अगर आपके ऊपर TCS एप्लीकेबल है तो इस सेक्शन के तहत आपको पेमेंट नहीं करना। नेक्स्ट होता है हमारा 194 एनआर, ये होता है बिजनेस परक्यूजिट से रिलेटेड। अगर कोई बिजनेस के परक्यूजिट्स हैं 20,000 के ऊपर तो रेट जो होगा वो 10% है। यहाँ पे रेट एप्लीकेबल नहीं है क्योंकि ये फोर्स में दिया जाता है। और यहाँ पे क्या होता है, ये रेट जो है वो 0.1% है। आपको ध्यान रखना है ये रेट हमारा 1% है। तो अगर हम लोग 1 लाख के ऊपर बात करते हैं तो 1 लाख के ऊपर अगर हम लोग ने कैलकुलेट किया और 1% के हिसाब से हमको देना है तो यहाँ पे हम 1000 रुपए देंगे। बट यहाँ पे अगर वही ट्रांजेक्शन आ गया तो ये हमारा 0.1 है, मीन्स इसको भी हम लोग 100 से डिवाइड करने के बाद मात्र 10 रुपए का टैक्स ही देंगे। इस रेट को आप ध्यान रखिएगा, यहाँ पे 0.1 होता है और ये ऊपर जितने भी मैंने आपको रेट्स बताए ये सारे ही 1% कैटेगरी से आते हैं। तो दोस्तों इसी के साथ हमारा आज का ये सेशन यहाँ पे एंड होता है। मैं आशा करता हूँ मैंने आपको जितने भी प्रोविजंस बताए TDS रिलेटेड वो सारे ही आपको अच्छे से समझ में आ गए होंगे। फिर भी अगर आपके मन में कोई भी डाउट रह गया है तो मैं मिलूंगा आपसे जूम सेशन में, उसका लिंक आपको नीचे यूट्यूब चैट बॉक्स में मिल जाएगा। तो दोस्तों चलिए मिलते हैं आपके साथ जूम सेशन में, जहां मैं क्लियर करूंगा आपके सारे डाउट्स। Thank you.
Business Pathshala के बिजनेस आइडिया सेगमेंट में आप जानते हैं कुछ इंटरेस्टिंग आइडियाज जिन्हें आप अपना बिजनेस बना सकते हैं। आज के सेगमेंट में आपके लिए अवेलेबल हैं कुछ metal and alloys related business ideas. आज का हमारा पहला बिजनेस आइडिया है एंकर फास्टनर। एंकर फास्टनर एक तरह का टूल है जिसे दो ऑब्जेक्ट्स को कनेक्ट या अटैच करने के लिए यूज किया जाता है। इस हुक का एक एंड पॉइंटेड और शार्प होता है जिससे वो अच्छे से दूसरे एंड में कनेक्ट हो सके। एंकर फास्टनर मल्टीपल पर्पसेस जैसे hand towels, coats, dog leads, mirrors, wall pieces, pictures, hanging के साथ ही हाउस होल्ड आइटम्स या लाइट वेट फिक्चर्स के काम में आता है। इन्हें मेटल, वुड या प्लास्टिक का भी बनाया जा सकता है और इनकी लाइफ इंक्रीज करने के लिए इन हुक्स पर जिंक या मेटल की कोटिंग की जाती है। बात करें एंकर फास्टनर के बिजनेस रिक्वायरमेंट्स की, तो अगर इस बिजनेस को 15 से 16 लाख की सेमी ऑटोमेटिक मशीन के सेटअप के साथ शुरू किया जाए तो 1000 से 1200 स्क्वायर फीट एरिया, लगभग 25 किलोवाट इलेक्ट्रिसिटी और 2 से 3 स्किल्ड या 4 से 5 अनस्किल्ड मैन पावर की जरूरत होती है। 28 से 30 लाख तक की इन्वेस्टमेंट के साथ इस बिजनेस को शुरू किया जा सकता है।
आज का हमारा दूसरा बिजनेस आइडिया है fire proof doors. Fire proof doors fire control करने के सबसे इफेक्टिव मेथड में से एक है। कमर्शियल प्लेसेस पर एक्सीडेंट से बचने के लिए ये डोर्स गवर्नमेंट की तरफ से रिकमेंड किए जाते हैं। फायर प्रूफ डोर्स की दिन पर दिन बढ़ती डिमांड को देखते हुए इसका फ्यूचर स्कोप काफी ब्राइट दिख रहा है। फायर डोर्स को अलग अलग मटेरियल्स जैसे ग्लास सेक्शंस जिसमें विजन पैनल इंक्लूडेड होता है, जिप्सम जो एंडोथर्मिक फिल है, steel, timber, vermiculite boards, aluminium, GI आदि के कॉम्बिनेशन से बनाया जाता है। Fire proof doors making business की रिक्वायरमेंट्स कुछ इस तरह से हैं। इस बिजनेस के लिए टोटल रिक्वायर्ड एरिया 8000 से 10000 स्क्वायर फीट होता है, जहां प्रोडक्शन एरिया 2500 से 3500 square feet, raw material area 2500 square feet, administrative area 500 square feet, finished goods area 2500 से 3000 स्क्वायर फीट रहेगी। इसके लिए प्लांट और मशीनरी कॉस्ट 1.3 से 1.5 करोड़ तक होगी। Fire proof doors making business के लिए रिक्वायर्ड इलेक्ट्रिसिटी 55 से 60 किलोवाट तक होती है। 1500 से 2000 डोर्स पर मंथ की प्रोडक्शन कैपेसिटी के साथ इस बिजनेस के लिए लगभग 25 से 28 मैन पावर की आवश्यकता होती है, जहां 8 से 10 स्किल्ड लेबर, 10 से 15 अनस्किल्ड लेबर, 2 से 3 सुपरवाइजर और अकाउंटेंट होते हैं। इस बिजनेस का प्रॉफिट मार्जिन 12% से 15% तक होता है। अब बात करते हैं हमारे आज के तीसरे बिजनेस आइडिया के बारे में, जो है क्रोम प्लेटिंग। क्रोम प्लेटिंग न केवल मेटल की सुंदरता को बढ़ाता है, बल्कि इससे इक्विपमेंट को एक सेफ्टी लेयर भी मिल जाती है। मेटेलिक प्रोडक्ट्स को जंग से बचाने के लिए इलेक्ट्रोप्लेटिंग के प्रोसेस के थ्रू उनमें क्रोम प्लेटिंग की जाती है। क्रोम प्लेटिंग एक तरह की मेटालिक कोटिंग टेक्निक है, जिसे ऑटोमोबाइल इंडस्ट्री और एरोस्पेस इंडस्ट्री में यूज किया जाता है और ये हमेशा डिमांड में है। इसमें यूज होने वाला क्रोमियम एक मेटल है जो करोजन रेजिस्टेंट होता है। क्रोम प्लेटिंग के बिजनेस की रिक्वायरमेंट्स की बात करें तो अगर आप ये बिजनेस स्मॉल स्केल पर शुरू करना चाहते हैं तो इसके लिए 800 से 1000 स्क्वायर फीट एरिया, 12 से 15 किलोवाट इलेक्ट्रिसिटी और 6 से 7 मैन पावर की रिक्वायरमेंट होगी। इस बिजनेस की टोटल इन्वेस्टमेंट कॉस्ट 8 से 12 लाख तक होगी, जहां प्रॉफिट मार्जिन 25% से 30% तक रहेगा। वहीं लार्ज स्केल प्रोडक्शन के लिए 3000 से 3500 स्क्वायर फीट एरिया, 40 से 45 किलोवाट इलेक्ट्रिसिटी और 15 से 20 मैन पावर की रिक्वायरमेंट होगी। इस बिजनेस की टोटल इन्वेस्टमेंट कॉस्ट 40 से 50 लाख तक होगी। आज का हमारा चौथा और आखिरी बिजनेस आइडिया है स्क्रू मैन्युफैक्चरिंग। स्क्रू एक तरह की स्मॉल मशीन है जिसे मशीनरी पार्ट्स को एक साथ फिक्स करने के लिए यूज किया जाता है। अगर आप किसी एवरग्रीन और हाई प्रॉफिट मार्जिन वाले बिजनेस को शुरू करने का प्लान कर रहे हैं तो आप स्क्रू मैन्युफैक्चरिंग बिजनेस स्टार्ट कर सकते हैं। स्क्रू केवल छोटे पार्ट्स को ही नहीं बल्कि बड़ी इंडस्ट्रीज में मशीन असेंबलिंग और फिक्सिंग के काम भी आता है। इसके इजी और मल्टीपर्पज यूज की वजह से इसकी मार्केट में डिमांड हमेशा ही हाई रहती है। स्क्रू मैन्युफैक्चरिंग बिजनेस की रिक्वायरमेंट्स की बात करें तो अगर आप ये बिजनेस स्मॉल स्केल पर शुरू करना चाहते हैं तो इसके लिए 1800 से 2000 स्क्वायर फीट एरिया, 15 से 18 किलोवाट इलेक्ट्रिसिटी और 15 से 20 मैन पावर की आवश्यकता होगी।
इस बिजनेस की टोटल इन्वेस्टमेंट कॉस्ट 18 से 20 लाख तक होगी, जहां प्रॉफिट मार्जिन 9% से 12% तक रहेगा। वहीं लार्ज स्केल प्रोडक्शन के लिए 10,000 से 12,000 स्क्वायर फीट एरिया रिक्वायर्ड होता है, जिसमें प्रोडक्शन एरिया साढ़े छह हजार से सात हजार square feet, raw material storage area 1500 से 2000 square feet, finished goods area 2000 से 2500 स्क्वायर फीट और एडमिनिस्ट्रेटिव एरिया भी शामिल है। इस बिजनेस के लिए 90 से 100 किलोवाट इलेक्ट्रिसिटी जरूरी है, जिसमें लगभग एक टन पर डे की प्रोडक्शन कैपेसिटी होगी और इस बिजनेस की टोटल इन्वेस्टमेंट कॉस्ट 1.2 से 1.3 करोड़ तक रहेगी। तो ये थे हमारे आज के बिजनेस आइडियाज। उम्मीद है कि ये सेशन आपके लिए लाभकारी सिद्ध हुआ होगा। अभी आप जूम सेशन के माध्यम से हमसे जुड़े रहकर एक्सपर्ट से डायरेक्टली कनेक्ट कर सकते हैं। जूम सेशन का लिंक आपको यूट्यूब चैट बॉक्स में मिल जाएगा। धन्यवाद।